जय हिंद छात्रों, मैं मुकेश कुमार राणा आज आपको एक रोचक कहानी सुनाने वाला हूं। ये कहानी है महान सम्राट हर्षवर्धन का। इसमें कहानी कहानी में आप बहुत सारी बातें सीख जाएंगे और आपको वो बातें याद हो जाएगी जो आप किताब में रट रट के याद करते थे लेकिन आपको याद नहीं होती थी। तो सबसे पहले जानना है कि महाराजा हर्षवर्धन का शासनकाल जो रहा वो पाँच सौ नब्बे ईस्वी से छह सौ सैंतालीस ईस्वी तक, पाँच सौ नब्बे दस वर्ष कम छह सौ में, और छह सौ सैंतालीस को याद कर सकते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस से, पाँच सौ नब्बे से छह सौ सैंतालीस। ईसा की छठी शताब्दी में उत्तर भारत में एक शक्तिशाली राज्य था, नाम था थानेश्वर। थानेश्वर में राजा प्रभाकर वर्धन राज्य करते थे। वे बड़े वीर, पराक्रमी और योग्य शासक थे। राजा प्रभाकर वर्धन ने महाराज के स्थान पर महाराजाधिराज और परम भट्टारक की उपाधियां धारण की। राजा प्रभाकर वर्धन छठी शताब्दी के उत्तरार्ध में मालवों, गुर्जरों और हूणों को पराजित कर चुके थे, किंतु राज्य के उत्तर पश्चिम सीमा पर प्रायः हूणों के छुटपुट उपद्रव होते रहते थे। राजा प्रभाकर वर्धन की रानी का नाम यशोमती था। रानी यशोमती के गर्भ से जून पाँच सौ नब्बे में एक परम तेजस्वी बालक ने जन्म लिया। यही बालक आगे चलकर भारत के इतिहास में राजा हर्षवर्धन के नाम से विख्यात हुआ। हर्षवर्धन का राज्यवर्धन नाम का एक बड़ा भाई भी था। राज्यवर्धन हर्षवर्धन से चार वर्ष बड़ा था। हर्षवर्धन की बहन राज्यश्री उससे लगभग डेढ़ वर्ष छोटी थी। इन तीनों भाई बहनों में अगाध प्रेम था। हर्ष का जन्म थानेश्वर, जो कि वर्तमान हरियाणा में है, वहां हुआ था। यहाँ इक्यावन शक्तिपीठों में से एक पीठ है। हर्ष के मूल और उत्पत्ति के संदर्भ में एक शिलालेख प्राप्त हुआ है जो कि गुजरात राज्य के कुंडा जिले में खोजा गया है। तो उनके काल में कन्नौज में मौखरी वंश के राजा अवंती वर्मा शासन करते थे। याद रखिएगा, मौखरी वंश के अवंती वर्मा। तो प्रभाकर वर्धन की मृत्यु के पश्चात राज्यवर्धन राजा हुआ, लेकिन मानव नरेश मालव के नरेश देवगुप्त और गौड़ नरेश शशांक की दुरभिसंधिवश मारा गया। दुरभिसंधिवश मतलब छल से मारा गया। अर्थात बड़े भाई राज्यवर्धन की हत्या के बाद हर्षवर्धन छह सौ छह में राजपाट उन्होंने शुरू कर दिया। खेलने कूदने की उम्र थी, लेकिन हर्षवर्धन को राजा शशांक के खिलाफ युद्ध में उतरना पड़ा। शशांक ने ही राज्यवर्धन की हत्या की थी।
गुप्त साम्राज्य के पतन के बाद उत्तर भारत में लगभग अराजक स्थिति बनी हुई थी। ऐसी स्थिति में हर्ष के शासन ने राजनीतिक स्थिरता प्रदान की। महान सम्राट हर्षवर्धन ने लगभग आधी शताब्दी तक अर्थात पाँच सौ नब्बे ईस्वी से लेकर छह सौ सैंतालीस ईस्वी तक अपने राज्य का विस्तार किया। हर्षवर्धन ने पंजाब को छोड़कर शेष समस्त उत्तरी भारत पर राज्य किया। हर्ष ने लगभग इकतालीस वर्षों तक राज किया। इन वर्षों में हर्ष ने अपने साम्राज्य का विस्तार जालंधर, पंजाब, कश्मीर, नेपाल एवं बल्लभीपुर तक कर लिया। इसने आर्यावर्त को भी अपने अधीन कर लिया। हर्ष के कुशल शासन में भारत तरक्की की ऊंचाइयों को छू रहा था। हर्ष के शासनकाल में भारत ने आर्थिक रूप से बहुत प्रगति की थी। माना जाता है कि हर्षवर्धन ने अरब पर भी चढ़ाई कर दी थी, लेकिन रेगिस्तान के एक क्षेत्र में उनको रोक दिया गया। इसका उल्लेख भविष्य पुराण में मिलता है। माना जाता है कि सम्राट हर्षवर्धन की सेना में एक लाख से अधिक सैनिक थे। यही नहीं, सेना में साठ हजार से अधिक हाथियों को रखा गया था। लेकिन हर्ष को बादामी के चालुक्यवंशी शासक पुलकेशिन द्वितीय से पराजित होने पड़ा। इसका उल्लेख एहोल प्रशस्ति में मिलता है। छठी और आठवीं सदी के दौरान दक्षिण भारत में चालुक्य बड़े शक्तिशाली थे। इस साम्राज्य का प्रथम शासक पुलकेशिन पाँच सौ चालीस ईस्वी में शासनारूढ़ हुआ था और कई शानदार विजय हासिल कर उसने शक्तिशाली साम्राज्य की स्थापना की। उसके पुत्रों कीर्तिवर्मन व मंगलेशा ने कोकण के मौर्यन सहित अपने पड़ोसियों के साथ कई युद्ध करके सफलताएं अर्जित की और अपने राज्य का विस्तार किया। कीर्तिवर्मन का पुत्र पुलकेशिन द्वितीय चालुक्य साम्राज्य के महान शासकों में से एक था। उसने लगभग चौंतीस वर्षों तक राज्य किया। अपने लंबे शासनकाल में उसने महाराष्ट्र में अपनी स्थिति सुदृढ़ की व दक्षिण के बड़े भूभाग को जीत लिया। उसकी सबसे बड़ी उपलब्धि हर्षवर्धन के विरुद्ध रक्षात्मक युद्ध लड़ना भी था। हर्षवर्धन ने रत्नावली, प्रियदर्शिका और नागानंद नामक नाटिकाओं की भी रचना की। कादम्बरी के रचयिता कवि बाणभट्ट ने, जो कि महाराज हर्षवर्धन के परम मित्रों में से एक थे और उनके दरबारी कवि भी थे, उन्होंने हर्षचरित में उनके पूरे जीवन का सार को दर्शाया है। महाराज हर्ष ने छह सौ इकतालीस ईस्वी में एक ब्राह्मण को अपना दूत बनाकर चीन भेजा था। छह सौ तिरतालीस ईस्वी में चीनी सम्राट ने लियांग होआई किंग नाम के दूत को हर्ष के दरबार में भेजा।
लगभग छह सौ छियालीस ईस्वी में एक और चीनी दूत मंडल लिन प्याओ एवं वान तन से के नेतृत्व में हर्ष के दरबार में आया। इतिहास के मुताबिक चीन के मशहूर यात्री Xuanzang हर्ष के राज दरबार में आठ साल तक उनकी दोस्त की तरह रहे थे। तीसरे दूत मंडल के भारत पहुंचने से पूर्व ही हर्ष की मृत्यु हो गई थी। हर्षवर्धन की अपनी पत्नी दुर्गावती से दो पुत्र थे, वाग्यवर्धन और कल्याणवर्धन। पर उनके दोनों बेटों की अरुणाश्वा नामक मंत्री ने हत्या कर दी। इस वजह से हर्ष का कोई वारिस नहीं बचा। हर्ष के मरने के बाद उनका साम्राज्य धीरे धीरे बिखरता चला गया और फिर समाप्त हो गया। तो कैसे लगी आपको ये कहानी? इससे जुड़ी कुछ मज़ेदार बातें मैं आपको और बताऊंगा आने वाले वीडियोस में। तो अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और हर्षवर्धन के बारे में आपके क्या ख्यालात हैं या कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आप चैनल पे बिल्कुल भी नए हों और इसी तरह की मज़ीद वीडियो आप देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। धन्यवाद।